धर्मशाला की ही बात हम करने जा रहे हैं। आज और कल बस स्टैंड बंद रहने वाला है। जी हां, आपने ठीक सुना, कल दोपहर 12 बजे तक बस स्टैंड बंद रहने वाला है। यहाँ का इलेक्ट्रिक बसों में जिस तरह से इलेक्ट्रिक बसों का एक पूरा ब्यौरा दिया जाएगा कल भी, कितनी इलेक्ट्रिक बसें शामिल होने जा रही है रोडवेज के परिवहन के बेड़े में, Himachal पथ परिवहन निगम के बेड़े में, तो इसको लेकर जानकारी दी जाएगी। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू कल बसों को हरी झंडी दिखाएंगे। कोई भी बस, जो दूसरी बसें वो बस अड्डे में अभी प्रवेश नहीं कर पा रही और बसों के ना पहुंचने से यात्री भी परेशान दिखाई दिए। हालांकि उसके बाद सुविधा भी मिलेगी क्योंकि इलेक्ट्रिक बसें फिर चलती हुई दिखाई देंगी और इसकी तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। लेकिन आज और कल ये जो बस स्टैंड है धर्मशाला का वो बंद रहने वाला है, ये जानकारी दे दी गई है क्योंकि वहां पर जो इलेक्ट्रिक बसें हैं उनका जमावड़ा अब लग गया है। तैयारी की जा रही है कल के कार्यक्रम की। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू को यहां पर आना है, हरी झंडी इन बसों को दिखाना है। आइए आपको सुनाते हैं कि एचआरटीसी के जो अधिकारी उनकी ओर से क्या कुछ कहा गया।
हमारी जो अभी वर्तमान में सेवेंटी फाइव इलेक्ट्रिकल बसें चल रही हैं और ये जो पंद्रह इलेक्ट्रिकल बसें धर्मशाला में पहुंची हैं और दस बारह दिनों के बाद बीस और इलेक्ट्रिकल बसें शिमला में पहुंचने वाली।
तो इलेक्ट्रिक बसें पहुंचने वाली हैं Himachal प्रदेश में और कुछ इलेक्ट्रिक बसें यहां पर हमने देखी भी हैं। हमारे संवाददाता मनोज धीमान की रिपोर्ट देखिए।
स्मार्ट सिटी धर्मशाला में अब इलेक्ट्रिक बसें दौड़ने वाली हैं। इस वक्त हम धर्मशाला के बस स्टैंड में मौजूद हैं और इस बस स्टैंड को बंद कर दिया गया है। कोई भी बस अंदर प्रवेश नहीं कर पा रही है क्योंकि कल 12 बजे प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू हरी झंडी देकर इलेक्ट्रिक बसों को रवाना करेंगे। आप ये आलम देख सकते हैं कि अगर बस स्टैंड बंद हो जाए तो कितना जाम जो है वो दोनों तरफ जो है बस स्टैंड के नीचे लग चुका है। मैं कैमरामैन से गुजारिश करूंगा कि दिखाएं, दोनों तरफ दिखाएं कि कितना लंबा जाम जो है वो बस स्टैंड बंद करने के कारण यहाँ पर लग चुका है, क्योंकि धर्मशाला स्मार्ट सिटी है और स्मार्ट सिटी देखने के लिए भी बाहर से बहुत सारे पर्यटक इस वक्त पहुँच रहे हैं क्योंकि मौसम ही सुहावना हो चुका है और दूसरी तरफ जाम की स्थिति बन चुकी है। बस अड्डे की बात की जाए तो बस अड्डे में इलेक्ट्रिक बसों को खड़ा किया गया है। इलेक्ट्रिक बसें जो हैं वो बस अड्डे में खड़ी की गई हैं और बारह, कल 12 बजे तक इस बस अड्डे को बंद कर दिया गया है। कोई भी बस जो है, जो चाहे लोकल बस है या एचआरटीसी की दूसरी बसें हैं, वो बसें यहाँ नहीं पहुँच पा आ रही हैं, उनको अंदर आने से रोक दिया गया है क्योंकि कल 12 बजे जो है वो मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू हरी झंडी देकर रवाना करेंगे। लेकिन अगर वहीं दूसरी ओर बात की जाए तो अगर देखा सक, देखा जा सकता है कि कल 12 बजे तक ये जो अड्डा है बंद रहेगा, लेकिन अभी बारिश भी हुई है और बारिश होने के बावजूद यहाँ पर यात्री परेशान होते हुए नजर आए हैं। धर्मशाला से कैमरामैन अनु शर्मा के साथ मनोज धीमान, Khabrain Abhi Tak.